हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी आजा करता हूँ, आप सभी अच्छे और स्वस्त होंगे, तो फिर से आपका स्वागत मेरे चैनल एवरिटिंग हेर में, आप सभी का दोस्त मैं बंटी परता आप नो बकवास, सीधे चलते हैं वीडियो पर, आज का बस टोपिक में आप और बाकि आप देखते ही, आप लोगों को सब पता चलने वाला है, किस तरीके से बाहर की तरफ की जो बोडी होती है, उस पर पेंट किया जाता है, और बाकि छूटी मोटी जोब भी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, तो भाई वीडियो को अभी सही लाइक कर काफी डेंजर वर्क है, तो काफी इंट्रेस्टिंग ये वीडियो रहने वाली है, वीडियो को स्कीप ना करें, और कंटिन्यू वीडियो को देखते रहें, तो भाई अपने आहमद भाई का मून तो ऐसा लग रहा है, जैसे भाई इनकी जंदगी जंड हो गई हो, आप दे आईए भाई दोस्तों, आपको मैं मिलवाता हूँ बैंड वाले से, तो भाई ये लगा हुआ अपना बाजा साज यहां पर बजाने के लिए, तो देख रहे हूँ भाई आप, ये भाई आहमद है, ये भाई लेवलों का रहने वाला आपन दा, काफी मस्ता है ये भी तो भाई दोस्तों, आप सोच रहे हूँगे, ये क्या समान है, तो भाई ये समान है, जो हदोडी सी दीख रही है, इसको बोलती हैं, चीपिंग हैमर, इसी चीपिंग हैमर से हटाया जाता है रश्ट को, और भाई ये थोड़ा सा हम जब आते हैं, आगे चल कर, पीछे तो का काम चला है और यह सामने जब नीचे की तरफ जाग कर देखते हैं चेहन दिखाई पड़ती है एक तो एंकर की लंगर की और थोड़ा सा आगे लेकर चलता हूँ मैं आप लोगों को आईए चलते हैं इधर से थोड़ा सा आप की लिए दिखेगा उधर से तो बस एक रोप द साइट तो वाई जितनी बार भी लंगर को डाला जाता है तो जब नीचे एक मंदब फूरा यह एंकर है आप जो देख रहे हो ठीक है यह नीचे की तरफ इसमें बेट होता है बहुत जादा यह नीचे की तरफ समंदर में तली पर जाकर अड़ जाता है मंदब गिर जाता है और यह शिप को रोपता है समंदर में जैसे यह पड़ा हुआ है पोर्ट साइट का यह उपर की तरह पर तो इसमें नीचे की तरफ चैन में इसी तरीके का लोया लगा हुआ तो इसको एंगर बोगते हैं और यह जंजीर इसके पीछे साइकल बोलते हैं तो जब वीरा करते हैं नीचे की तरफ से खीसते हैं तो इसके साथ मट्टी विवगरह आ जाती है तो उससे जब आँ जान लगजाता है पीले कलर का या फिर होना जोगी में देखा और चांव जाता हैं तो फिर दुवरा से प्रेंट किया जाता है तो इस अपनी सिपर जो है ना एक सीगल आ गई है आप देख रहे हैं तो भाई यह देखो यह फिर दो दिन से हैं वहीं दोस्तों और यह देखो अपना एक सीमैन जाता हुआ और यह दर-ready कड़ा ह भाई ये नीचे जाएगा ये प्रेंट करेगा क्योंकि तो मेरे तो हाथ में चोट लगी हुई है फिंगर में यार मेरी फिंगर गट गई है दोस्तों तो मैं जाने सकता वैसे मैं देता नहीं हूँ हाड वर्क सीमेन को जहां भी अगर कोई डेंजर वर्क होता है तो मैं चीज की कब जरूरत है और जब तक सिप यार देखने में अच्छा ना लगे ना तो सकून नहीं आता है तो वाई ये बंदा अपना लगा हुआ है देखो नीचे जा रहा है तो बैसे सैप्टी बैल्ट देदी है वैसे कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है पर फिर भी बं सिप्टी फरसंडिंड को में होता है वैसे तो सब में होता है जो सी के अंदर उतर गया वाई तक अंदर दिल नहीं होता पर कुछ वर्ट डैंजर होते हैं उन दैंजर वर्क को भाई हरेका हरेक सिमैन नहीं करता मना कर देता हूं n झाल मेरे दोस्तों काफी कमेंड आते हैं मेरे पास मेरे से बोलते हैं काफी अपने दोस्त जो वीडियो देखते हैं मेरी कि सर आप एक वीडियो जो तुफान आता है समुदर में जब उस तुफान के 20 से होकर सिप गुजरता है जहाज गुजरता है उस पर एक वीडियो बनाएं तो इसके उपर मैंने आपसे तीन महीने पहले एक वीडियो बना रखी है और उस पर अच्छे ठीक ठाक काफी वीव आ रखे हैं तो भाई उदर आप देख रहे होंगे उपर की तरफ मैंने इसका आइकन में लिंक दिया हुआ है तो आप इस पर टाच करें तो आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं बाकि जब वीडियो ये खतम होगी तो इस स्कीन का जो एंड होता उसमें दो वीडियो वीडियो भी आप पूरा जलबा उसमें दिखाया वया है वीडियो में तो आप उस उस वीडियो पर पहुचें बाकि मैं भाई तो भाई आप देख रहे होंगे ये नीचे एक बैकिट दी जा रही है यानि बाल्टी एक रसी के माध्यम से और नीचे एक बंदा है अपना सीमेन और भाई इस बाल्टी के अंदर पेंट एक है रोल और एक श्ट्रीक दी गई है मनलो लकडी का डंडा सा है जिससे किया जाएगा पेंट तो भाई इतना डेंजर काम होता है आप देख रहे होंगे वाई अगर थोड़ी सी चूख हो जाए तो संदर की तलीका पता नहीं कहां जाकर मिलने वाली है अपने जो भी वाई इस टाइम वीडियो को वोच कर रहे हैं उनसे वाई मेरी रिक्वेस्ट है कमेंड करकर जरूर बताएं आप लोगों ने पहले भी मर्चैन डेवी से रिलेटिव काफी भी लोग देखे होंगे क्या आपको किसी ने इतनी बारिकी से वीडियो में दिखाया है कि सी मैन की जो जोप होती है वो क्या-क्या जोप होती है और कितनी खतना कभी-कभी आप देख रहे होंगे क्या मंजर है अगर यहाँ थोड़ी सी भी चूख हो जाए तो नीचे अगर समंदर में बंदा गिर जाए तो तलहेटी पता नहीं कहां पर है समंदर की यह समझो तुम जादा भी नहीं तो 50-60 मेटर भी हो सकती है और वाई समंदर के अंदर पता नहीं कौन सा जीव जनतू कहने का मतलब सार्क भी होती है जो काफी डेंजर होती है और वाई एक जैली फिस होती है जिसकी 7-8 बुजाय होती है वाई अगर वो सरीर को छू जाए तो भाई वो infection पहुचा देती है शरीर के अंदर मतलब एक तरीके से खुझली मारती है बहुत जोर कि आदमी पागल हो जाता है भाई खुझाता हो जाता तो भाई मुझे नहीं लगता आप लोगों कभी इस तरीके की वीडियो आपको किसी ने दिखाई होगी तो यार तु कि मुझे जिवाप लोगो को दोधिया साले है भाई,हाय हाय है करोच है मैं स्युभ झार खुण करोच है दुर्ब नहींता है क्रख़्ड दो सिर्ण। कर दो अब इस तो अभी सही वीडियो को लाइक कर दीजिए और भाई जो पहली बार जोने हैं चैनल पर देखने के बाद आपको लगता है कि वीडियो अच्छी है यानि रहें है बॉप अबर मात अ वहां किस तरी तरी देंजर बरक है, हाँ अकम फिस्ट नो है, रहा है याई है, प्रोपस्त कितरे करता है, याईज याईज काम बशा नो से आफ़ा है, याईज काम बशा टेक आउट खरा है, याईज औरूलेके लगाए खिए लेढके अज़सेए राप सुधिटिए प्या जाने या या तेट्ट ही अध में खेल सब्सक्रा टेट्ट ही बाइज टेट्ट है जोर शुखेलने प्लेंट बार्ट्ट को सासेए अध्य अध्या सीं को लागा वीडिया खेल एजिव अध्या स्दॉ तो बाहते दोस्तो यो देखो पोजितिन में अपना भाई अपना ना दिया ख खेम सांच कंग और शाय के अब रूप जिब्स है यह देखोंया और फोपुशीं मावरे खाज़वitive Ahh yes, yes one minute वाई, दोस्तों, इसको आरी र्ह रही लेटी तो भाई तो रही है ब्ण बन, बैचे से लेटी कि आ बहुष, भाई बढ ए रहा है लेग निए अल्र गोसमेवधित says father जवामिभी और भागा, पॉर 1 में को से रहोा है कर जाता है तो भाई जितना भी पर होता है पर या विडियो मेंबर इस रहाए है नहर् sulfur उपर बाए है मेरी वीडियो के साथ डिरी इस रहे था विडियो को बार्ट करें और बाकी बाई एक प्यारा सा कम्मेंट जरूर करें आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी तो बाकी बने रही ये वीडियो पर अीड़ लाइक लागने कि फिए उरूली में अलाशा और्मने करणा इैंको ओिए खर भीं तेकित ilisus कोफी टाइम तो वाई अपना ये बंदा आ गया है ओपर की तरह कोफी टाइम पर कोफी टाइम पर तीस मिनट का रेस्ट होता है तीस मिनट का रेस्ट होता है तीस मिनट का रेस्ट इस टाइम हो चुका है कम्प्लीट और वाई अपना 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 रेस्ट होता है तीस मिनट का रेस्ट होता है तीस मिनट का रेस्ट इस टाइम हो चुका है कम्प्ली यह सी मैन यह भी और यह फिर अपनी उसी पोजिशन पर जाता हुआ जहां पहले बैठ कर पेंट कर रहा था इस टेज पर और वाई यह नीचे नीचे धीरे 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 जाता हुआ तो वाई आप देख रहे हुए कितना डैंजर वर्क होता है यार पर ऐसी जोप हमेशा नहीं आती है ऐसी जोप सिप पर कभी कभागी आती है तो वाई यार वीडियो आप लोगों को कैसी लगी यार कमेंट लकर जरूर बताएं और भाई अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीस यार वीडियो को लाइक जरूर करें यार काफी मेहनत पड़ती है यार दिक्कत है यहां जेलने पड़ती है और काफी लिवेर्ट करनी पड़ती है वीडियो बनाने के लिए तो यार फ्लीस ध्यान रखा करो थोड़ा वीडियो को लाइक करने का और जो भाई अपने पहली बार जुड़े हैं वीडियो के साथ अगर वीडियो उनको अच्छी लगती है तो वो भी अपने भाई वीडियो को देखने के बाद चैनल को सस्क्राइब जरूर करें तो भाई अपने आको उस भाई को इस टाइम पुचा दिया है एंकर पर ये भाई स्टार बोर्ड साइट का एंकर है तो भाई इसे मैंने बोल कर इस टाइम एंकर पर बठा दिया है क्योंकि यहां बैट कर बहुत ही असानी से अराम से ये पेंट कर सकता है क्योंकि काफी तेज हवाय चल लही है यार आपको भी sound आ रहा होगा वाइस में तो बहुत तेज हवाय चल लही है इस time तो यार और मुसिवत बढ़ा देती है हवा काम को अगर danger work तो हई और बाकी हवा चलती है तो यार ये बिल्कुल very very danger work बना देती है तरीके से एक मुसिवत तोर सामने आ जाती है जब हवा चलती है क्योंकि हाथ छूटने का या फिसलने का काफी chance बढ़ जाता है बैसे तो safety बैड बांदी होई है और एक रोप के माध्यम से तो अगर फिसल भी जाते हैं तो बंदा कहीं जाएगा नहीं लटक जाएगा और उसको उपर की तरफ फिर में आफी फिरी में आती हैं तो इसलिए भाई पहले ही उस चीज को ध्यान लगते हुए काम को करना होता है बाकि मेरी लाइफ में ऐसा कभी हुआ नहीं है मतलब जो जादा बड़ी problem आ गई हो मतलब माइंड लगा कर कुछ ना कुछ problem को solve कर लिया जाता है और आप लोगों क जोफ हो अगर emergency आ गई तो उसको ठीक करना है तभी रात हो या दिन हो 24 आवर क्योंकि आप रहते हो सिप पर क्योंकि सिप पर कोई चीज ऐसी नहीं छोड़ी जाती कल के वरो से क्योंकि आप समुंदर में चल लए और समुंदर की बाहें समुंदर की गहराई आज तक कोई मा जोटी बड़ी लहरे कप उड़ जाएं ये भी आज तक किसी को नहीं पता चल पाया है तो इसलिए पहले ही एक्टिव रहना पड़ता है दोस्तों इसलिए जो है सी के अंदर सिप पर कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसको हैंड टो हैंड सॉल्व किया जाता है प्रॉब्लम आता है प्रॉब्लम आता है कि दोस्तों इस टाइम जो स्टेज है उसकी पोजिशन चेंज की जा रही है पहले स्टार बोर्ड साइड ताब इसको गुमा कर दीरे दीरे लाया जा रहा है जिदर की तरफ लंगर गिरा हुआ है पोर्ड साइड तो अभी इदर की साइड जो भी कलर करना है वो काम यहां पर स्टार्ट हम करने वाले हैं मगे अल्गता तो भाई दोस्तों आप जा रहे हैं वाई दोपेर कर लंच करने के लिए और उसके बाद भाई कंटिन्यू करते हैं स्टार बोर्ट साइट का तो एंकर एरिया था जो हमने कलर कर दिया है पोर्ट साइट का एक बज़े के बाद करते हैं और लगा दी है इस टाइम भाई दोस्तों इधर लगा हुआ है अपना एहमद यह फीटर है अपने सिपर तो भाई यह थोड़ा सा इंजन का कुछ काम आ गया है यहां पर आप देख रहे होंगे यह पाई फैसायत किसी पानी या बार्टर सप्लाई का तो भाई इसमें कोई सुराग उराग हो गया था त आपको मैंने सुबह मॉर्णिंग में दिखाया था एक सीमें अपना यहां पर चिपिंग कर रहा था जो तो उसने बाई यह दो रोप के ड्रम से हैं जिन पर डपेटी जाती है रोप रोलर से तो भाई इनको इसने जो है ना चिपिंग भी कर दी ग्लैंडिंग भी कर दी बि है उसको भाई पेंट कंटिन्यू करते हैं देखो क्या होता है हावा तो काफी तेज चल रही है बाग की आके चल कर देखते हैं क्या होता है क्या हुआ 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 है तो भाई दोस्तो सामके पांच बच चुके हैं और पांच बजे भाई सिप का कोई भी काम होता है डैक का सब काम बिलकुल एकदम रोक दिया जाता है तो आज का काम भाई यहीं समाप्त करते हैं और बाकी आप देख रहे होंगे लैडर सी है भाई तो इसको पीछे स्टोर म होएं अप काफी इंटरेश्टिंग विडिए trip को पता चलेगा जो स्टे मैं ऊसे आप में आप जई मजहां करते हैं तो काफी जुआ आता है वैसी में बजो है कॉंटेक्ट अटाइम निकाल लेते हैं सब सी मैं है है यह है इसे यह बाई है तबैंफे में था से बतना нам दाश है कि क्योंच कोokayलosta, मैं आकिटी कूषा नख़ कैNO कोको अव्छ वाय दोस्तोव आज की वीडियो कैसे लगेंगी होगोly नॉ मिशार बीटीी tarkिन को och leagätz के नॉ या लॉदा मैं आज केया म senators रगायस बाता है तो भाई दोस् ấy तो आज की वीडियो कैसी लगी आप लोगों को यार कमेंट करका जरूर बताएं और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज आइख वीडियो को लाइक करो और जैसे वाई लगती हैं यार कमेंट के माध्यम से बताया करो आपके कमेंड से यार काफी मोटिवेट मिलता है अगली वीडियो बनाने के लिए तो इसलिए यार वीडियो को लाइक करना ना भूलें और भाई जो पहली बार जुड़ी है मेरे चैनल के साथ अगर उनको वीडियो अच्छी लगी है तो भाई आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक नई कहानी एक नई स्टोरी के साथ तब तक के लिए जय हिन बंदे मात्रा